अनुसूचित जाति जनजाति पर अन्याय अत्याचार रोकने कानून बनाए गए हैं, फिर भी विकसित भारत की ओर फूले साहू शिवाजी अंबेडकर के पुरोगामी महाराष्ट्र के सरकारी अफसरों की विकृति मानसिकता बदलते नजर नहीं आ रही है। एक दलित युवक ने 10 साल सी डेक नामक सरकारी कंपनी में काम करने के बाद केवल दलित है यह पता चलने पर आला अधिकारियों ने युवक को नौकरी से हटा दिया। आज वह न्याय की गुहार लगाते हुए दर दर भटक रहा है। आखिर परिवार को पालने के लिए उस युवक ने अपनी किडनी तक बेचने को निकाली है। फिर भी जिला अधिकारी से लेकर मुख्यमंत्री, अनुसूचित जाति जनजाति आयोग ने इसे गंभीरता से नहीं लिया।
गौरतलब है कि मूलतः हिंगनघाट अब nagpur के जरीपटका में अपने भाई के घर निवास कर रहा सुजीत देवीदास ढमके की यह करुण कहानी है। सुजीत उच्च शिक्षित है, master in broadcast journalism, MM Rajshastra, diploma in computer application की पढ़ाई की है, लेकिन सरकारी कुविचारों का यह युवक शिकार बना है। परिवार को पालने के लिए वह दोस्त से पैसे उधार लेकर जीवन यापन करता है। ऐसा कितने दिन तक करेगा? दोस्त भी कब तक मदद करेंगे? सुजीत के दो बच्चे, बीवी और बूढ़ी माँ है, लेकिन पूरा परिवार बिखर गया है। इसका केवल जिम्मेदार है सरकारी व्यवस्था। corona काल में तो सुजीत पूरी तरह टूट गया था। हाथ में कोई काम नहीं था, बच्चों के बीमारी के लिए पैसे नहीं थे, जीवन संघर्ष कर रहा था। INBCN NEWS से बातचीत में सुजीत ने कहा कि तुम ही बताओ साहब, मैं कैसे जीवन यापन करूं या मरूं। उसने कहा कि अपनी किडनी बेचने निकाली है। सुजीत ने कहा कि अगर मुझे 10 लाख रुपए से ज्यादा मिल जाते हैं तो मैं कर्ज चुका दूंगा और बचे हुए पैसे का इस्तेमाल अपने बच्चों की पढ़ाई पूरी करने में करूंगा। सुजीत सुशिक्षित है, अंग्रेजी भाषा पर उसकी कमांड है। अपने टैलेंट पर ही उसे नौकरी पर लिया गया था। नौकरी के दौरान सुजीत का परिवार खुशहाली से जी रहा था, लेकिन अचानक सुजीत का परिवार सरकारी कुनीति का शिकार बना। अब तो सुजीत का जीवन उस नवारी हो गया है। सर के ऊपर कर्ज का पहाड़ चढ़ने से सुजीत की मानसिक स्थिति कुछ ठीक नहीं रहती। बावजूद सुजीत खुद को संभाल रहा है। जीने या मरने की दुविधा से निकलने का रास्ता खोजने के लिए सीधे उनके दिमाग में किडनी बेचने का विचार आया और nagpur जिलाधिकारी को किडनी बेचने की अनुमति मांगी गई थी। किडनी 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 क्या है, कोई लेने वाला है? सुजीत निजी अस्पताल के सामने खड़ा होकर कई लोगों से किडनी खरीदार खोजने के लिए कह रहा है। बड़ी शर्म की बात है। सुजलाम सुफलता महाराष्ट्र के युवकों को अपनी किडनी बेचने की नौबत आती है। इस बात का संज्ञान आला अधिकारियों ने लेने की आवश्यकता है। सुजीत ढमके ने मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और केंद्रीय सामाजिक न्याय मंत्री रामदास अठावले, अनुसूचित जाति एवं जनजाति आयोग के सदस्य को सीडैंक कंपनी के महानिदेशक के खिलाफ शिकायत भी की है, लेकिन अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। 10 साल तक भारत सरकार के लिए सेवा देने वाले सुजीत को कैसे बेरोजगार किया, यह सवाल है। कुछ भी मामला हो तो न्याय के लिए पुलिस को शिकायत दी जाती है, वहीं सुजीत ने भी किया। पूर्णा जिला के चतुशृंगी पुलिस थाना में सुजीत ने कंपनी के आला अधिकारियों के खिलाफ शिकायत कर एट्रोसिटी का मामला दर्ज किया, लेकिन पुलिस ने अपने हाथ गीले कर इन्वेस्टिगेशन में भारी तफावत रखकर बी समरी फ़ाइल दाखिल कर आरोपियों को बचाने का आरोप सुजीत ने पत्र परिषद में लगाया। बताया गया कि राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग ने सुजीत को नौकरी पर लेने के निर्देश के बावजूद आला अधिकारियों ने आयोग के निर्देश को कचरे की टोकरी में डाल दिया। सुजीत अकेला पड़ा है, उसे अब आगे की लड़ाई लड़ना है, लेकिन आर्थिक स्थिति उतनी नहीं है। सुजीत को कैसे वकील का साथ मिला तो वह अपनी याचिका कोर्ट में दायर कर न्याय मांग सकता है। सुजीत को सहारा नहीं मिला तो सुजीत आखिर सरकारी कुनीति का शिकार बनेगा। अन्याय के खिलाफ लड़ने सुजीत को बल और आर्थिक मदद के लिए अब समाज ने आगे आकर मदद करने की गुहार सुजीत ढमके ने पत्र परिषद में लगाई।
पत्रपरिषदेमधून अ, तुम्हाला सांगू इच्छितो की मी अ, सिडॅक पुणे या संस्थेमध्ये कार्यरत असताना जी भारत सरकारची स्वायत्त संस्था आहे अ, तिथे मी अनुसूचित जातीचा असल्यामुळे आणि दलित असल्यामुळेच माझ्यावरती अन्याय झाला आहे. आणि अ, दहा वर्ष मी तिथे कार्य केल्यानंतर माझ्यासोबत त्यांनी जातीय द्वेषातून माझं म मला काढण्यात आलं आणि जेव्हा काढलं तेव्हा माझ्यासोबत त्यांनी पूर्णतः जातीय द्वेषातून माझ्यासोबत वागणूक केली आहे तिथल्या महा काही उच्च जातीच्या अधिकाऱ्यांनी. आणि अ, साडेतीन चार वर्षापासून मला ते अ, रोजगारापासून वंचित ठेवत आहेत दलित असल्यामुळे. आणि नॅशनल एस सी कमिशन जे आहे त्यांनी डायरेक्शन दिल्यानंतरसुद्धा मला ते घेण्यास नकार देत आहेत दलित असल्यामुळे. तर माझी अशी विनंती आहे की माझ्या परिवारावरती माझ्या माझ्यावरती आणि अ, कुटुंबावरती आत्महत्याची वेळ अ, वेळ येईल अशी वेळ त्यांनी आणलेली आहे. कृपया माझी विनंती आहे की त्यांनी अ, लवकरात लवकर मा माझी सेवा जी आहे ती काही अ, पूर्ववत करावी आणि म या यामध्ये जे आहे नॅशनल एस सी कमिशनने लवकरात लवकर दक्ष लक्ष लक्ष घालावे.
वाड़ी से INBCN news के लिए सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।